नमस्कार दोस्तों वापी स्वागत है आपका आपके अपने यूट्यूब चैनल पोजिटिव बिल्डर्स में मैं हुआ विनाश अर्मा और आज आपको बताऊंगा कि हम जो है वो अपनी स्टेरकेश के नीचे जो है वो किस तरह से बातरूम बना सकते हैं तो अगर आप ऐसी construction करते हैं तो आपका बहुत सारे पैसे बच सकते हैं और आपको एक एक्स्ट्रा बातरूम जो है अपने घर में देखने को या फिर आप जो है वो से यूज कर सकते हैं तो ये proper utilization जो है आपके घर में छोटे से छोटे कोने का आपका एक एक इंच जो है वो जाया नहीं जाए इससे जो है वो आपके स्पेस का यूटिलाइज हो जाता है अच्छे तरीके से और साथ ही साथ आपका जो है वो पैसा बच जाता है तो आप देख सकते हैं आप यहां से स्टेर केस जो है वो शुरू की गई है और स्टेर केस के साथ-साथ जो है आप देख सकते हैं जब कभी आप जो है वो staircase बनाते हैं तो staircase जो है वो आपकी एक flight में ये जो flight है इसमें maximum जो है वो 12 steps होने चाहिए 12 steps से ज़्यादा step नहीं होने चाहिए कुछ लोग जो है वो एक ही flight में उपर तक staircase बना देती हैं तो ऐसा नहीं करना है ये गलत है इससे जो है वो structure stable नहीं रहता तो आपक 5, 6, 7, 8, 9, 10 और 11 तो 11 step जो है वो इस एक flight में है तो हमें जो है वो अपने IS code के अनुसार Indian standard code के अनुसार एक flight में 12 steps से ज़्यादा step नहीं रखने तो हमने यहाँ पे 11 step रखे हैं अब हम जो है वो यहाँ पे कम steps नहीं दे सकते थे क्योंकि हमें जो है वो यहाँ पे bathroom बनाना था और washroom की height कम हो जाती अगर हम जो है इसमें कम step देते हैं इसलिए हमने यहाँ पे जो है वो maximum 11 steps दिये हैं और आपको जादा से जादा 12 step जो है वो एक flight में देने हैं और उसी के साथ मैं आपको बता दू steps होते हैं यह होता है आपका जहाँ पे हम पाउं रखते हैं जो यह वाला surface है इसे हम जो है वो tread कहते हैं और यह जो यहां से लेकर यहां तक step है इसे हम riser कहते हैं तो यह riser होता है यह होता है आपका tread%, tread जो होता है राइजर जो होता है वो step की height होती है तो यह जो steps है वो minimum जो है वो 3 होने चाहिए आपको ऐसा भी नहीं करना है कि हाँ पर 11 steps है flight में और आप उपर वाली flight जो देख रहे हैं जो इस तरफ से flight आपके roof slab के साथ जूड़ी हुई है यहाँ पर minimum जो steps होने चाहिए वो 3 होने स्टेबल रहता है और आपकी staircase रहती है उसमें चलने की कोई दिक्कत नहीं होती तो आपको इस बात का हमेशा ध्यान रखना है उसी के साथ बापिस हम अपने topic पर आते हैं हम आपको जो है वो यहाँ पर दिखाएंगे किस तरह से आपको bathroom बनाना है और किस तरह से आपको इसमें जो है दो लोग आराम से क्रोस कर सकते हैं उसे के साथ आप यहाँ डोर देख रहे हैं डोर की height काफी जादा है standard size की है तो यहाँ पर आपको आने जाने में किसी तरह की problem नहीं होगी अगर हम यह वाली flight जो है इसको अगर यहाँ पर माली जाए 8 या 9 step डालते हैं यहा यहाँ पर भी हमने काफी space जो है यहाँ पर रखा है ताकि यहाँ पर किसी तरह की problem ना हो डोर देखते हैं standard size का डोर है उसमें भी किसी तरह की कमी खामी यह नहीं है यहाँ पर भी कुछ space हमने बचाया हुआ है ताकि आपका door जो है फिर वो खुले या फिर बंद हो तो आप आपके हाथ में या फिर किस तरह की चोट ना लगी आप अंदर आएंगे थोड़ा सा और देखेंगे कि किस तरह से हमने यहाँ पर flight को bathroom के अंदर जो है वो देख सकते हैं आप यहाँ पर वो अभी यहाँ पर कुछ समान है इसलिए मैं आपको पूरे अच्छे से नहीं देख रही है तो यह दोस्तों अब थोड़ा सो compromise तो आपको करना ही पड़ता है क्योंकि इतने पैसे आपके बच रहे हैं एक अलग वोश्रूम बनाने में जो खर्च होता है वो आपको एक लाग दो लाग तक हो सकता है यहाँ पर आपको जो आपका ही स्पेस एक तो यूट चीट और उसी के साथ यहाँ पे देख रहे हैं घीज़र के लिए आपको option दिये गये हैं यहाँ पे wiring के point है light के point है वहाँ पे भी light के point है और बहुत ही जरूरी जो बात होती है exhaust की अग्जोस्ट फैन के लिए जगा बनाए गया है औरव बंटिलेटर का भी यहाँ पे काम हम इससे ले सकते हैं तो काफी अच्छा बातरूम है चोटा बातरूम है और काफी कम पैसो में तयार किया गया है और आपके प्रोपर जो स्पेस है आपके घर में उसका प्रोपर यूटिलाइज किया गया है यहां देख सकते हैं आप यहां पे फिटिंग के लिए प्लंबिंग एसेसरी लगाने के लिए आपके टैप होगे तो इसके लिए भी काफी स्पेस है आप यहां चाहे तो नहा भी सकते हो साथ में कमोड का भी इस्तिमाल कर सकते है और काफी स्पेस है और उसे के साथ जो इसकी प्लस पॉइंट आपको देखने को मिलेगा ये डूर अब ये डूर हमने इसलिए यहां पर प्रोवाइड किया है कि कई बार जो है वो हमारा रूम जो है वो साथ में है और रूम से अगर हमें ये अटैच या फिर रात को आपको अपने रूम से ही वो इस रूम में जाना है तो आप इस दरवाजे को इस डूर को बंद कर सकते हैं और यहां से इस जो आपका बातरूम है इसका यूज कर सकते हैं तो यह जो है वो डोर आपके comfort को देखकर जो है वो यहाँ पे लगाया गया है तो light भी यहाँ पे बहुत अच्छी है ventilation बहुत ही important part होता है construction का हमें ventilation को ध्यान में रखकर ही अपने घर का निर्मान अपनी building की construction करनी चाहिए तो यह ventilation का आप यहाँ दे सकते हैं अच्छी और साफ हवा यहाँ पे आपको इस washroom में आ रहे है तो यहाँ की जो अगर smell होगी वो भी बड़े अराम से बहार निकल जाएगी तो इस तरह की भी कोई दिक्कत नहीं है तो ventilation भी proper है और कम budget में भी हमने bathroom ready कर दिया और साथ में staircase भी बना दी इससे जादा आपको कोई नहीं बताएगा जितना की हम हमारे चैनल के मादेम से आपको detail में बताते हैं अगर आपको हमारी वीडियो अच्छी लगती है तो प्लीज हमारी वीडियो को like करें शेयर करें और हमारे चैनल को subscribe करना ना भूलें क्योंकि next वीडियो जो होगी वो आपके लिए बहुत ज़्यादा जरूरी होगी तो notification आपको मिलती रही तो हमारे चैनल को subscribe करें और bell icon को जरूर प्रेस करें ताकि आने वाली वीडियो आपको समय पर मिलती रहें धन्यावाद